नमस्कार दोस्तों, Reasoning Master में आपका स्वागत है, जहां आज का टॉपिक है समय और कैलेंडर पर आधारित प्रश्न, जो कि आपके आगामी सभी परीक्षाओं में आवश्यक प्रश्न रहने वाले हैं, जो आपका SSC GD, MTS, RPF, railway and आपका deled एंट्रेंस exam के लिए मोस्ट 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 इंपॉर्टेंट प्रश्न रहने वाला है। साथ ही आप अगर BEd का भी एंट्रेंस exam दे रहे हैं तो उसमें भी ज़रूर से ज़रूर पूछा जाने वाला ये प्रश्न रहने वाला। तो चलिए बिना आपका समय गंवाए चलते हैं पहले प्रश्न की ओर और देखते हैं क्या है आज का समय और कैलेंडर का सबसे पहला प्रश्न। और ये क्या, ये आपका प्रश्न संख्या पहला ही आपका सबसे इम्पोर्टेंट है कि निम्नलिखित में से कौन सा लीप वर्ष है, यानी कि सबसे पहला प्रश्न ही आपका कैलेंडर से आ गया है कि लीप वर्ष कौन सा है निम्न में से। उन्नीस सौ बेरासी है, उन्नीस सौ चौहत्तर है, उन्नीस सौ अठहत्तर है या उन्नीस सौ पैंतालीस है। तो लीप वर्ष को पता करने के लिए हमारे पास सबसे बेहतर तरीका यही होता है कि लीप वर्ष में हम एक ही फॉर्मूला को अपनाते हैं, और वो है, इसका सबसे बेहतरीन तरीका है कि आप चार से भाग दे दीजिए। जो भी आपका वर्ष आता है, जो भी आपके पास वर्ष है, उसे अगर आप चार से भाग देंगे, अगर वो पूर्ण रूप से अगर कट जा रहा है चार से भाग देने के बाद, तो वही आपका लीप वर्ष है। तो चलिए हम बिना देरी के सबसे पहले भाग दे के देखते हैं कि कौन सा ऐसा वर्ष है जो चार से भाग देने पे पूर्ण रूप से वो कट जाता है। अब यहाँ पे अगर हम डिवाइड कर दें इसे उन्नीस सौ बेरासी को, तो इसे देखते हैं ये कटता है या नहीं कटता है। चार चार एक का सोलह हो गया, उसके बाद आपका यहाँ पे बच गया तीन आठ अड़तीस, तो यहाँ पे आपका चार नंबर छत्तीस, दो दो बाईस ये आ गया, और चार पंचे बीस, ये पॉइंट में आंसर आएगा, तो ये हमारा नहीं है। दूसरे ऑप्शन को हम यहाँ पे देखते हैं कि उन्नीस सौ चौहत्तर को हम चार से डिवाइड करते हैं तो यहाँ पे क्या आता है, चार चार एक का सोलह आ गया, तीन और सात चार नंबर का छत्तीस, एक चार चौदह आया, तो चार तिया बारह, ये भी पॉइंट में आएगा, तो ये भी हमारा नहीं है। तीसरे ऑप्शन को देखते हैं, यहाँ पे चार से डिवाइड करके तीसरा ऑप्शन अगर हम चार से डिवाइड करते हैं तो चार एकम चार चार का सोलह, तीन सात चार नौ छत्तीस, उसके बाद आपका यहाँ पे एक आठ अठारह आया, चार चार का सोलह, ये भी पॉइंट में आंसर आएगा, तो ये भी हमारा नहीं है। अब लास्ट एक ही हमारे पास ऑप्शन बचा हुआ है, उसे एक बार देख लेते हैं कि वो सही है या फिर कोई और इसमें उपाय लगाना पड़ेगा। तो चार नंबर का छत्तीस आ जाता है यहाँ पे भी, यहाँ पे चार चार का सोलह, तीन चार चौंतीस आया, तो चार यहाँ पे चौंतीस आया, तो चौंतीस आया तो क्या करना होगा यहाँ पे, यहाँ पे चार आठे बत्तीस, दो पाँच पच्चीस आ रहा है, तो ये भी पॉइंट में आंसर आ रहा है। तो कहीं ना कहीं हमने डिवाइड करने में मिस्टेक किया, तो उस मिस्टेक को देखते हैं कि कौन सा डिवाइड में हमने मिस्टेक किया है।
तो यहाँ पे क्या हो गया है, यहाँ पे कुछ टाइपिंग मिस्टेक है। टाइपिंग मिस्टेक क्या है कि यहाँ पे एक ऑप्शन यहाँ पे गायब है और वो ऑप्शन है उन्नीस सौ चार ऑप्शन का, क्योंकि उन्नीस सौ चार के जगह पे उन्नीस सौ चौहत्तर हो गया था, तो वो ऑप्शन को हम यहाँ पे दिखाते हैं आप लोगों को। अगर यहाँ पे उन्नीस सौ उन्नीस सौ अगर चार ऑप्शन में रहता तो वो शायद हमारा देख लेते हैं हम यहाँ पे दोबारा ट्राई करके कि ये उन्नीस सौ चार ऑप्शन में हमारा अगर है तो सही होगा या नहीं होगा। तो चार नंबर का ये छत्तीस हो जाएगा, उसके बाद यहाँ पे ये चार चार का सोलह हो जाएगा, यहाँ पे तीन जीरो तीस बचेगा, सात चौका अट्ठाईस और चार छः का चौबीस, यानी कि उन्नीस सौ चार यहाँ पे हमारा राइट आंसर होने वाला है, ना कि ये चारों के चारों। कई बार exam में देखा गया है कि कई बार एग्जामिनर से भी गलती होता है, वहाँ पे टाइपिंग मिस्टेक में वहाँ पे अंक, डेट या समय कुछ भी वहाँ पे गड़बड़ हो जाता है, तो उसे हमें इग्नोर करना है और समझते हुए आगे बढ़ना है। तो पहले दूसरा प्रश्न देखते हैं क्या है। प्रश्न कह रहा है कि यदि एक फरवरी उन्नीस सौ छियानवे को बुधवार था तो तीन फरवरी तीन मार्च, यदि एक फरवरी उन्नीस सौ छियानवे को बुधवार था तो तीन मार्च उन्नीस सौ छियानवे को कौन सा दिन होगा? एक फरवरी उन्नीस सौ छियानवे, तो यहाँ पे हमें पता लगाना होगा कि वो एक फरवरी जो है वो अट्ठाईस दिन का है या उनतीस दिन का है, क्योंकि जब तक हम वो पता नहीं लगाएंगे तब तक इसका आंसर नहीं आने वाला है। सबसे पहले हम पता लगाते हैं कि ये ये जो उन्नीस सौ छियानवे है वो आपका लीप वर्ष है, यानी कि अट्ठाईस फरवरी का महीना है या उनतीस फरवरी वाला महीना है। तो इसे पता लगाने के लिए हम यहाँ पे चार से अगर डिवाइड करते हैं, अगर ये पूर्ण रूप से डिवाइड हो जा रहा है तो ये हमारा क्या कहते हैं लीप वर्ष नहीं होगा। ये यानी कि अगर ये पूर्ण रूप से अगर ये चार से डिवाइड हो रहा होगा तो ये हमारा अट्ठाईस दिन वाला महीना हो जाएगा। अगर नहीं हो रहा अट्ठाईस दिन वाला महीना, या इसे हम डायरेक्टली ऐसे भी देख सकते हैं यहाँ पे कि एक फरवरी उन्नीस सौ छियानवे से तीन मार्च उन्नीस सौ छियानवे तक दिनों की संख्या कितनी होती है। तो अगर हम फरवरी को अट्ठाईस दिन मान के यहाँ पे चलें तो अट्ठाईस दिन हो गया फरवरी का, और प्लस में तीन मार्च का तीन दिन हम यहाँ पे अगर लेते हैं तो यहाँ पे कितना हो जा रहा है हमारा अट्ठाईस प्लस तीन का थर्टी वन, इकतीस दिन हो रहा है। इकतीस दिन अगर हमारा यहाँ पे आ रहा है तो इकतीस में सात भाग देने पर शेष कितना बचेगा? इकतीस में अगर हम सात से भाग देंगे तो सात चौका अट्ठाईस हो रहा है, तो तीन हमारा यहाँ पे शेष बच रहा है। तो तीन अगर हमारा यहाँ पे शेष बच रहा है तो शेष तीन जो बच रहा है तो तीन मार्च उन्नीस सौ छियानवे को बुधवार से तीन दिन आगे, अर्थात तीन दिन हमें यहाँ पे बढ़ा देना है। तो अगर यहाँ पे बुधवार आ रहा है तो बुध के बाद यहाँ पे प्लस में तीन करेंगे तो बृहस्पतिवार, शुक्रवार और शनिवार। तो शनिवार हमारा जो आएगा, ये शनिवार ये हमारा यहाँ पे राइट आंसर होने वाला है। ये शनिवार ही सही जवाब होगा। तो ये शनिवार हमारा क्या है, शनिवार हमारा यहाँ पे बिल्कुल सही जवाब है।
आई होप इस क्वेश्चन को बनाने में आप लोगों को कोई समस्या नहीं हुई होगी और समझते हुए आप लोग आगे बढ़े। मैं इसे एक बार और रिपीट कर देता हूँ। यदि एक फरवरी उन्नीस सौ छियानवे को बुधवार था, यानी कि एक फरवरी फरवरी का महीना हमने अट्ठाईस माना और अट्ठाईस के बाद हमने यहाँ पे तीन दिन या तीन मार्च का मैंने प्लस कर दिया, तो अट्ठाईस का अगर मैंने प्लस किया तो यहाँ पे इकतीस दिन आ गया। इकतीस दिन आया तो हमने इसे सात से डिवाइड किया क्योंकि सात का सप्ताह होता है, तो सात से डिवाइड करने के पे हमारे पास यहाँ पे चार बार में डिवाइड हुआ, सात चौका अट्ठाईस, तीन शेष बच गया। वो जो तीन शेष बचा वो हमने बुधवार में तीन शेष जोड़ दिया, तो बृहस्पतिवार, शुक्रवार और शनिवार आ गया। इस शनिवार ही हमारा यहाँ पे सही जवाब निकल के आ गया। और दूसरी बात, हमने यहाँ पे लीप वर्ष या कोई वर्ष पता इसलिए नहीं लगाया क्योंकि यहाँ पे पहले से दिया हुआ था कि उन्नीस सौ छियानवे को बुधवार था, इसलिए हमने यहाँ पे लीप वर्ष का प्रयोग नहीं किया। अब जरा इस प्रश्न को देखिए, ये भी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, अगर आपसे हो जाए तो अच्छी बात है। video को पॉज करके इसका आंसर कमेंट में बताइए, अगर नहीं हो रहा तो video आगे तक देखिए और चैनल पे अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लीजिएगा क्योंकि ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोज़ आप लोगों के लिए मैं लाता रहूँगा। तो प्रश्न क्या कह रहा है कि यदि माह का पहला दिन शनिवार हो तो सत्रह से गिनने पर कौन सा दिन उस माह का तीसरा दिन होगा। यदि माह का पहला दिन शनिवार है तो सत्रह से गिनने पर कौन सा दिन उस माह का तीसरा दिन होगा। तो यहाँ पे आप सुनते हुए समझते हुए आगे बढ़िएगा, यहाँ पे समझना और सुनना है बस आपको, यहाँ पे पेन उठाने की भी आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी। यहाँ पे समझना है कि माह का पहला दिन शनिवार है, चूँकि माह का पहला दिन क्या है, शनिवार है, सैटरडे है पहला दिन। पहला दिन हमारा यहाँ पे सैटरडे है, ठीक है। तो यहाँ पे अगर पहला दिन अगर यहाँ पे हमारा सैटरडे है तो माह का आठवां दिन तथा पंद्रहवां दिन भी शनिवार ही होगा, यानी कि माह का जो आठवां दिन होगा और प्लस में जो पंद्रहवां दिन होगा दोनों आपका सैटरडे ही होगा, क्योंकि हम यहाँ सात दिन हम यहाँ पे आगे बढ़ा देते हैं। तो अगर हम यहाँ पे सात दिन अगर आगे बढ़ाते हैं तो दोनों दिन हमारा यहाँ पे सैटरडे ही आंसर आने वाला है। तो पंद्रहवां दिन और सत्रहवां ही आठवां दिन और पंद्रहवां दिन भी हमारा शनिवार ही होगा। तो माह का सत्रहवां दिन कौन सा होगा, तो शनिवार में प्लस में दो कर देंगे हम यहाँ पे, प्लस में जब दो करेंगे तो शनिवार के बाद रविवार आएगा, रविवार के बाद सोमवार आएगा, तो मंडे यहाँ पे हमारा निकल के आएगा मंडे। अब मंडे अगर हमारे यहाँ पे निकल के आ रहा है तो उस माह का दसवां तथा तीसरा दिन भी सोमवार ही होगा, यानी कि अगर यहाँ पे प्लस में दो करेंगे तो शनिवार सोमवार ही आएगा दसवां दिन, और तीसरा दिन भी अगर हम उस सप्ताह का निकालें, क्योंकि यहाँ पे क्या कह रहा है, पहला पहला माह का पहला दिन शनिवार बता रहा है, तो दूस-, तीसरा भी जो है उस माह का, तो शनिवार के बाद अगला प्लस में दो कर देंगे तो शनिवार के बाद हमारा रविवार, रविवार हमारा सोमवार आ जाएगा। तो सोमवार जो आएगा तो वो क्या कह रहा है कि यहाँ पे कह रहा है कि सत्रह से गिनने पर कौन सा दिन उस माह का तीसरा दिन होगा। सत्रह से अगर गिनने पर कौन सा माह का तीसरा दिन होगा, तो कौन सा माह का तीसरा दिन होगा, तो उस माह का तीसरा दिन होगा। यहाँ पे उस माह का दसवां तथा तीसरा दिन भी सोमवार होगा, यानी कि आठ दिन तो ये है और सत्रहवां दिन भी सोमवार आ रहा है।
तो दसवां दिन भी हमारा सोमवार ही आएगा। तो यानी कि कुछ भी करिए यहाँ पे सोमवार इसका राइट आंसर आने वाला है। आई होप इसे आप लोग समझ गए होंगे। अगर नहीं समझे तो मैं इसे दोबारा आप लोगों को रिपीट करा रहा हूँ, समझिएगा, सुनिएगा, बढ़िया से इसको समझिएगा कि माह का पहला दिन हमारा यहाँ पे शनिवार ही बता रहा है, ठीक है। अब माह का आठवां तथा पंद्रहवां दिन भी शनिवार आ रहा है, क्योंकि प्लस में सात करते हैं तो हमारा आठवां दिन आता है, प्लस में सात करते हैं तो पंद्रहवां दिन आता है, तो दोनों का दोनों आठ और सत्रह दिन भी, पंद्रह दिन भी हमारा सैटरडे ही आ रहा है। तो यहाँ पे कह रहा है कि माह का सत्रहवां दिन कौन सा होगा, माह गिनने पर माह का सत्रहवां दिन कौन सा होगा और तीसरा दिन कौन सा होगा। तो माह का सत्रहवां दिन भी हमारा सोमवार, सोमवार आ जाएगा, प्लस में दो करेंगे तो, और तीसरा दिन भी अगर प्लस में दो करेंगे तो सोमवार आएगा। तो हंड्रेड परसेंट यहाँ पे सोमवार हमारा बिल्कुल सही जवाब है, ना कि कोई और ऑप्शन यहाँ पे। तो सोमवार को हम यहाँ पे करेक्ट बताते हैं, सोमवार बिल्कुल सही है। अब जरा इस प्रश्न को ध्यान से देखिए, यहाँ पे क्या कह रहा है। ये क्या प्रश्न कह रहा है कि एक विद्यार्थी रात को दस बजे अगले दिन मध्याह्न हेतु अपनी घड़ी में अलार्म लगाकर सो गया। जब अलार्म बजने पर वह उठा तो वह कितने घंटे सोया, यानी कि वह दस बजे अलार्म लगा के वो सोया था। तो रात्रि के दस बजे से अगले दिन मध्याह्न बारह बजे तक का समय कितना होता है, जोड़ के देखिए यहाँ पे आप कि मान के चलिए एक स्टूडेंट है, उसने दस बजे अलार्म लगा के सो गया, सो गया दस बजे, और अगले दिन मध्याह्न पे भोजन के लिए उठा तो बारह बज गया होगा। तो जब बारह बजे उठा होगा वो, बारह बजे उठा, तो जब वह बारह बजे उठा वह बालक, तो जब वह बारह बजे उठा तो क्या हो गया कि दस प्लस में यहाँ पे दो करेंगे तो बारह आया, और ये बारह ऑटोमेटिक है, तो बारह प्लस में बारह कितना हो गया, ये बारह और प्लस में दो, चौदह दिन, चौदह घंटा वो सो गया। वो बालक जो था वो चौदह घंटा सो गया। चौदह घंटा कैसे सोया, दस बजे रात को सोया, तो दस के बाद ग्यारह बारह, दो घंटा उधर हो गया, इधर बारह, चौदह घंटा, तो वो चौदह घंटा सोया वो बच्चा, ना कि बारह घंटा, ना कि ग्यारह, ना चार। तो वो विद्यार्थी जो है, विद्यार्थी चौदह घंटा सोया था। तो चौदह हमारा यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट आंसर है। तो चलिए चलते हैं आज का आखिरी प्रश्न, जो कि बहुत ही आवश्यक प्रश्न है, तो उसे देखते हैं क्या है। मैं सोच रहा हूँ इस प्रश्न को आप लोगों के लिए होमवर्क के लिए छोड़ देता हूँ, ताकि इसे आप लोग खुद से सॉल्व करके कमेंट बॉक्स में इसका आंसर बता सके। लेकिन फिर भी ये पहला क्लास है तो इसलिए मैं इसका आंसर बता ही देता हूँ। अगर आप लोग से बनता है तो कमेंट में जरूर बताइए। प्रश्न कह रहा है कि यदि एक दर्पण में देखने से पता चलता है कि घड़ी में उस समय नौ बजकर तीस मिनट हुए हैं, तो घड़ी में वास्तविक समय क्या है? एक दर्पण से देखने में पता चलता है कि घड़ी में उस समय नौ बज के तीस मिनट हुए हैं घड़ी में, तो वो दर्पण में घड़ी देख रहा है, तो घड़ी में वास्तविक समय क्या होगा? दर्पण में देखने पे नौ बजकर तीस मिनट हुए हैं, तो वास्तविक समय क्या होगा?
तो यहाँ पे अगर बात करें कि घड़ी में दर्पण में देख रहा है तो एक घड़ी है, घड़ी में जो है आप यहाँ पे नौ बजकर तीस मिनट दिख रहा है। तो यहाँ से बारह होता है, यहाँ पे तीन होता है, यहाँ पे छः होता है, यहाँ पे नौ होता है। तो घड़ी को अगर दर्पण में देख रहा है तो नौ बजकर तीस मिनट उसे दिखाई दे रहा है दर्पण में देखने पे। तो वास्तविक समय क्या होगा? तो अगर दर्पण में देखें तो दर्पण में क्या होता है कि अपोजिट time दिखाता है। दर्पण का time हमेशा अपोजिट होता है, यानी कि वो जो कांटा होगा वो कांटा यहाँ पे होगा, दस के आसपास में होगा, यानी कि इस जगह पे होगा। तो इस जगह पे कांटा होगा और एक यहाँ पे होगा। तो दर्पण में वो देख रहा है, यानी कि वो अपोजिट अगर हम उसका कर देते हैं दर्पण पे देखने पे, तो अपोजिट जब हम करेंगे यहाँ पे, तो दर्पण का अपोजिट जब हम यहाँ पे बनाएंगे तो दर्पण का अपोजिट बनाने पे यहाँ पे नौ के जगह पे यहाँ पे एक आता है, यहाँ पे दो आता है, यहाँ पे तीन आता है। तो ये कांटा जो है यहाँ पे घूम जाएगा और ये कांटा यहीं का यहीं रह जाएगा। तो यानी कि ये दो बजकर के तीस मिनट दर्शाएगा। अगर दर्पण में देखने पे नौ बजकर तीस मिनट दिख रहा है तो घड़ी में वास्तविक समय दो बजकर तीस मिनट दिखाएगा, ना कि आपका यहाँ पे छः बजकर बीस मिनट, ना ही चार बजकर तीस मिनट, ना कि ना ही अपूर्ण पाया गया। यहाँ पे घड़ी में देखने पे दो बजकर तीस मिनट ही दिखाएगा। दोबारा इसे समझा रहा हूँ, समझिएगा। अगर कोई घड़ी में किसी ने घड़ी देखा, ठीक है, तो घड़ी में देखने पे उसे समय यहाँ पे दिखाया, यहाँ पे नौ बजकर के तीस मिनट अगर उसे समय दिखा रहा है दर्पण में, तो वास्तव साढ़े नौ दिख रहा है। तो अगर यहाँ पे बारह है तो उसका दर्पण में दिखा, तो दर्पण का अपोजिट अगर करेंगे तो यहाँ पे दो के पार कांटा रहेगा और तीन और दो के बीच में कांटा रहेगा, दूसरा तीस पे तीस ही रह जाएगा। तो यानी कि वो जो है आपका दो बज के तीस मिनट दिखाएगा, ना कि नौ बजकर तीस मिनट। तो चलिए मिलते हैं फिर किसी नए video में, तब तक के लिए धन्यवाद, बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।